नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, अगले वर्ष 2024 में केंद्र में चुनाव होने वाले हैं और किसान भाई भी उम्मीद लगाए बैठे हैं कि इस बार गन्ना चीनी मिलें समय से पहले ही चलना चालू कर देंगी और साथ ही गन्ने का भाव भी बढ़ेगा। हालाँकि मैं ये बता दूँ कि केंद्र सरकार ने दस रुपये प्रति क्विंटल की दर से गन्ने का भाव में बढ़ोतरी की है, लेकिन जो राज्य सरकारों के गन्ना मूल्य हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश है, पंजाब है, हरियाणा है, यहाँ पर ऑलरेडी ही 50 से 80 रुपये तक के गन्ना भाव ज़्यादा हैं यदि मुकाबला करें केंद्र सरकार के गन्ना भाव का, तो उसका तो कोई महत्व नहीं है। लेकिन फिर भी राज्य सरकार से भी जो गन्ना किसान है वो उम्मीद लगाए बैठे हैं कि वे भी इस वर्ष गन्ने के मूल्य में बढ़ोतरी करेंगे। इसी की जानकारी मैं आपको आज की वीडियो में देने वाला हूँ कि गन्ना सत्र 2023-24 में गन्ना चीनी मिलें कौन सी तारीख से चलने वाली हैं। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को किसान भाइयों में शेयर भी करें। चलिए किसान भाइयों, मैं आपको बता दूँ कि किसान भाइयों को यदि चीनी मिलें अक्टूबर के मध्य से भी चल जाएं, यानी कि 20 अक्टूबर से पहले चल जाती हैं, तो किसानों को बहुत फ़ायदा होता है। इससे वो अपना गेहूं है, जौ है, चना है, सरसों है, खासकर मैं सरसों की बात करूंगा तो उसकी बुआई हो जाती है, उनको वो एक्स्ट्रा लाभ मिल जाता है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि गन्ना सत्र 2022-23 की यदि बात की जाए तो काफ़ी चीनी मिलें अक्टूबर के बिल्कुल लास्ट में चालू हो गई थी। लेकिन इस साल क्योंकि अगले वर्ष चुनाव है तो राज्य सरकारें भी, खासकर जहां पर बीजेपी की सरकारें हैं, तो वे चाहेंगी कि चीनी मिलें जो हैं अपना सत्र 15 से 20 अक्टूबर के बीच चालू कर दें, जिससे किसान इससे खुश हो जाएं, उनकी जो फसल है वो अर्ली बु जाए, यानी कि सरसों की बुआई है, गेहूं की है, चने की है, जौ की है, और वे खुश होकर के सरकार के पक्ष में अपना वोट दें। तो ये सरकार की ख्वाहिश होती है, इच्छा होती है। लेकिन मैं आपको अब दूसरा पक्ष भी बताऊं जो चीनी मिलों के ओर से होता है। वे एक बिजनेसमैन होते हैं, वे अपना फ़ायदा देखते हैं। फ़ायदा क्या देखते हैं? क्योंकि एक तरफ तो ये होगा कि सरकार चाहेगी कि गन्ना चीनी मिले शुरू में चलें तो उनको लाभ हो, दूसरी ओर जो गन्ना चीनी मिले हैं वो अक्टूबर के शुरू से ही जो भी चीनी मिलें होती हैं, सभी चीनी मिलें की तो मैं बात नहीं कर रहा, लेकिन ज़्यादातर जो चीनी मिलें होती हैं, जो एडवांस चीनी मिलें होती हैं, प्राइवेट सेक्टर की चीनी मिलें होती हैं खासकर, वो अक्टूबर के शुरू से ही जो उनका एरिया होता है वहाँ से वो गन्ना मंगाते हैं, अपनी जो उनकी लैब होती है वहाँ पर उसको टेस्ट करते हैं और वहाँ पर देखते हैं कि यदि रिकवरी 9 से कम है, यानी कि 8 से भी कम आ गई है, तो फिर वे उसी हिसाब से गन्ना सत्र जो चालू करने का हिसाब उनका बनता है वो लेट करते चले जाते हैं। जब गन्ने में रिकवरी उनको महसूस होती है कि 9 से 10 के आसपास रिकवरी आ जाएगी, तब वे उसी हिसाब से अपना चीनी मिलें चलाना प्रारंभ करते हैं, क्योंकि वे चाहेंगे जो प्राइवेट आदमी होगा, जो प्राइवेट सेक्टर का आदमी होगा, बिजनेसमैन होगा, वो कभी भी ये नहीं चाहेगा कि उसका नुकसान हो। जब गन्ने से चीनी ही नहीं बनेगी तो उसको कोई फ़ायदा नहीं होगा और वो सरकार के दबाव के बावजूद भी चीनी मिलें पहले चलाने की कोशिश नहीं करेगा, चाहे उसे कुछ भी करना हो, कोई भी फंडा अपनाना हो। तो ये बात यहाँ पर क्लियर है। अब इस सत्र की बात करते हैं कि गन्ना चीनी मिलें अब की बार कुछ पहले चलेंगी या बाद में चलेंगी, जो एक्चुअल स्थिति है, जो वास्तविक स्थिति है उसे आप समझे तो इस साल आपने देखा होगा कि ऐसी बरसात कई साल पहले हुई थी और इस सीज़न में काफ़ी अच्छी बरसात हुई है। अब जब ज़्यादा बरसात होती है तो गन्ने में पानी की मात्रा ज़्यादा हो जाती है। जब गन्ने में पानी की मात्रा ज़्यादा होगी तो जो रिकवरी है, जो चीनी है, उसका परता कम आएगा। यानी कि पानी जब सूखेगा गन्ने से तो तभी तो उसमें से रिकवरी होगी, तभी उसमें से चीनी की मात्रा ज़्यादा निकलेगी। तो कहने का मतलब यह है कि बरसात ज़्यादा होने के कारण ऐसा एक अनुमान है, ऐसा एक अनुभव के आधार पर कहा जा सकता है कि चीनी मिलें चुनाव होने के बावजूद भी अक्टूबर के लास्ट से ही अपना पेराई सत्र शुरू करेंगी। वो बात अलग है कि सरकार कुछ ज़्यादा ही दबाव दे और जो चीनी मिलें हैं वो थोड़ा धीरे धीरे अपने जो सत्र है उसको चालू करें, थोड़ी थोड़ी पेराई शुरू करें, वो एक अलग बात है। लेकिन जो बरसात है उसका सीज़न देखा जाए तो गन्ने में जो रिकवरी होगी वो काफ़ी लेट आएगी और उसी हिसाब से जो चीनी मिलें हैं वो भी अपना सत्र जो अक्टूबर का लास्ट है या नवंबर का शुरुआत है, वहाँ से ही अपना पेराई सत्र शुरू करेंगी। किसान भाइयों, जो एक एक्चुअल बात थी वो मैंने आपको बताई है। इसके अलावा भी आप भी किसान भाई हैं, प्रत्येक वर्ष चीनी मिलें चलते हैं, सरकार का जो रवैया किसानों के प्रति है, गन्ना जो किसान है उनके प्रति है, इस बारे में आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं, उसके बारे में आप मैसेज करें। मैं जो आने वाली वीडियो है आपके नाम के साथ वो शेयर करूंगा और बताऊंगा कि कौन किसान भाई, किस क्षेत्र के किसान भाई गन्ना चीनी मिलों के बारे में या सरकार के बारे में क्या सोच रखते हैं, क्या उनका रवैया है, वो मैं उनकी बात को अगली आने वाली वीडियो में शेयर करूंगा। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।